मुरादबाद के दिली रोड इसी टिमेट कॉलीज में सौमी विवेकानन जैनती के अफसर पर अने कारिकरम आयो जित किये गया इस अफसर पर मुख्यतिती जिलादिकारी राकेश कुमार सिंग उत्तर प्रदेश बार साड़क्षन आयो के अध्यक्ष डॉक्टर विशेश गुपता ने मुरादबाद के युवाओं को सम्मानित करने का काम किया इस अफसर पर इबताया गया है कि स्वामी विवेकानन जैनती के अफसर पर मुरादबाद के दस युवाओं को सम्मानित किया है जिनोंने समास सेवा के साथ साथ हर वर्ग में इस शेहर का नाम रोशन करने के ने काम किया है इस अफसर पर जिलादिकारी राकेश कुमार सिंग ने सभी को स्वामी विवेकानन्द की जैनती की शुपकाम नहीं दी डक्टर राजीव कुमार ने बताया कि स्वामी विवेकानन्द केंद्र की स्थापना उसी शुला पर की गई है जहां पर स्वामी विवेकानन्द ने तीन दवस तक ध्यान किया था केंद्र का उद्देश स्वामी वेवेकानन्द के विचारों को युवाओं तक पहचा कर उन्हें राष्ट निर्मान के लिए प्रेणा देना है मुख्याति थी माननिय जिला अधिकारी राकेश कुमार सिंग ने समाच के विबिन चेत्रों में कारी कर रहे दस प्रतिबशाली युवक्युफ्तियों को सम्मानित किया जिला अधिकारी ने युवाओं को संभोधित करते हुए कहा कि स्वामी विवेकाननत के वाके उठो जागो और तब तक मत रुको जब तक लक्ष को प्राप्तना कर लो इससे प्रेणा लेकर युवा आगे बढ़े और राष्ट निर्माड में सहयोग करें युवा ये ना सोचें कि राष्ट ने उन्हें क्या दिया बलकि इस बात पर अपने प्रियास के इंडरत करें कि हम राष्ट को क्या दे सकते हैं श्वामी विवेगान जी का अजनल जीवस है और इसी उप्राक्ष में आपने देखा होगा प्राता फारे दस वजे से आज एक लोग्ष्ट का देखिकिया देखिता में इसमें कि वान्य पतामंत्री की ने भी समभदत किया था ग्याना बज़े से और शाड़े दस बजे से वह कारे कर रहा था मैंने इसमें को पूरा देखा था तो आज वह एक ईवा सम्मेलन का समावन पा और आपने देखा होगा कि वह पहली बाद लोग समाटे सेंट्रल अपाव में हुआ था और उसमें बहुत साले इवाम ने खाग लिया था आप हम आप सभी स्वामी विवेकानची के जीवन परिचे से भरी भाती वाकित हैं अगर आप देखे के तो वो अमारे भारत वर्ष की एक ऐसी सक्षियल थे जो युवाओं की लिए प्रयाश रोट हैं किसी भी फीट में काम तरने वाले हैं अमारे युवा साथी वो स्वा चैनल रूप युवा लुखत वाकिता उकते उटो जाओ और तब तक मत रुखो जब तक लक्ष की प्राफी ना हो जाए तो ये बहुत ही एक शूपत वाकिता बहुत चोटा वाकिता है यहिसमें बहुत सारे सार नीथ हैं किसी भी फीड में आगे मढ़ना है उन्हों ने कह जाओ जाओ तब तक मत रुखो जब तक लक्ष की प्राफी ना होता है बहुत सीधा सा संपोधन है कोई इसमें इतना कटेश सब्द नहीं है ये फिन एक एक सब्द में जो है जोस्वड़ा हुआ है अगर हम देखें तो हमारे देश का 65% जो पापुलेशन है वो ही माउं की पांटी अंनु है तो एक बशुड़ा का मानोश अंसाधन होएं जो सांडूप्यों ने сосट क्यों जाफर्षण में प्रेयोग हो और हमस्द और मोशरां में प्रेयोगा करया जो हमारी रिवाज शक्ति है वह बेस बा करे पानों का इसने क्टोथ तुश्लीटेशा पादमी के राइफ दorta उनका जिल स्वारा मेपार ह Shefarch कुमार गुपता ने अपने संबोधन में कहा युवा का अर्थ शारीडिक संग्रक्षना से ना लगाएं युवा का अर्थ सतस सीखने की इच्छा एवं विचारों की प्रगती शीलता से है आज के युवा का मस्तिष्क विचलित है ऐसे में वह स्वामी जी के जीवन एवं व प्रभाव शाली था कि सभी उनके व्यक्तित्व से प्रभावित हो जाते थे उनका कहना था कि कोई आपको सिखा नहीं सकता आप सिर्फ खुछ सीख सकते हैं इसलिए सतत सीखने की इच्छा उन्नती का मार्ग है योग प्रशिक्षिका रिटू नारंग ने भावपूर्ण प्रस्तुती की जिसको नदी में सीचा है जिला अधिकारी महोदे द्वारा कारक्रम में समाच सेविका शिल्पी सैनी परवता रूही विपन सैनी खेल जगत से अभिनफ सेंग में धावी चात्र गौरफ सैनी, रक्तदान के छेतर में अभिनव भटनागर, सिविल डिफेंस से दिक्षांद चौधरी, एंसिसी से अंजली सुलंकी, वियोंतर पाठी, पर्यवरण के छेतर में सुनील यादव, योग के छेतर में कशिश चोहान को विवेकानद युवा सम्मान से सम्मानित किया गया. कोई समास सिवा कर रहा है, कोई चिकिसा के छेतर में है, कोई पर्यावरण के छेतर में है, कोई मिधावी छातर है, कोई खेल के छेतर में, ऐसे विविन शेतरों से जुड़े हुए, हमने अपने दस युवाओं को और युवतियों को यहाँ पर आज सम्मानित करने का कारिक में मुख्यरूप से सतीश अरोडा अनुपेद्र सेंग प्रशांत शर्मा नीलू रतु नारंग अजे नारंग पूनम चाहान आधी उपस्तित रहे और उनने किस तरीके से किती कम उमर में वो काम करके दिखाया है जो आज का यूवग अभी करना चाहता है तो ये एक प्रेणना सुरूत है और बहुत ही अच्छी बात उन्होंने बताई साथ ही हमारे विश्विद्याले के कुलपती श्री रगवीर सिंग जी है उन्होंने भी वो हमारा समय समय पर मार्ग दर्शन करते रहते हैं और मैं इस कारिकरम के लिए समय देने के लिए जिलादिकरी मौदे का हमारे कुलपती जी का बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा साथी साथ मैं हमारे कुलादी पती सिरिसुरेज जीन साब गुरू वाइस चेर्मेन मरी जीन साब का भी दन्यवाद देना चाहूँगा कि वे इस कारिकरम के लिए हमें हमेशा उत्सावर्दन करते रहते हैं और कहते हैं कि ये इस तरीके के कारिकरम होने चाहिए जिस शात्रों का सरवांगिन विकास हो सके